हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे England women versus India women के बीच जो फर्स्ट वनडे मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी, इसलिए स्किप मत करना। स्मॉल लीग की टीम दी जाएगी, ग्रैंड लीग की टीम दी जाएगी और बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। देन उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। ग्रैंड लीग में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो ध्यान रखना है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं अब वीडियो को स्टार्ट। तो बात करें बेसिक चीज़ों पे आते हैं फटाफट से। यहाँ पे कौन सी टीम जीतने के हाई चांसेस है, कौन सी टीम के हारने के मतलब चांसेस ज़्यादा है। तो यहाँ पे बात करें इंग्लैंड के हाई चांसेस रहेंगे। एक तो यहाँ पे इनकी होम कंडीशंस रहने वाली है और दूसरी बात करें कि यहाँ पे इंडिया में भी इतना एक्सपीरियंस मतलब मिडिल ऑर्डर में जो एक्सपीरियंस प्लेयर है वो इतने अच्छे फॉर्म में नजर नहीं आए टेस्ट मैच में, जिनके ऊपर टीम ज़्यादा डिपेंड करती है। तो कहीं ना कहीं बेसिस पे देखा जाए तो इंग्लैंड की टीम मतलब बॉलिंग से लेकर बैटिंग हर डिपार्टमेंट में एक स्ट्रॉन्ग टीम नजर आती है। तो मुझे लगता है इंग्लैंड की टीम के जीतने के हाई चांसेस रहने वाले। और वहीं बात करें आ, बात करें तो इन्वेस्टमेंट आप ठीक ठाक करना चाहो इस मैच में कर सकते हो। बाकी Dream11 में थोड़ा क्रेडिट का इशू आएगा बट स्टिल मैनेज कर लेंगे। और बाकी अदर ऐप्स में जहाँ पे इंटरेस्ट मतलब इन्वेस्टमेंट का मतलब क्रेडिट का इशू नहीं आता वहाँ इन्वेस्टमेंट ठीक ठाक कर सकते हो। देखो यार बाई की पिक्स है, इसको मैं वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करूंगा, तो ये पार्ट जरूर देख लेना इन्वेस्टमेंट करने से पहले बाई की पिक्स में। तो फटाफट से बात की जाए तो मैं क्या चीज़ रहने वाली है, बेसिक चीज़ों पे आते हैं। यहाँ पे वेन्यू रहने वाला है यहाँ पे काउंटी काउंटी है, काउंटी काउंट्री नहीं, काउंटी ग्राउंड ब्रिस्टल। यहाँ पे एक्सपेक्टेशंस क्या रहेगी, देखो इंग्लैंड पहले बैटिंग करेगी तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ढाई सौ के ऊपर स्कोर जाने के चांसेस फुल रहने वाले हैं, क्योंकि इंग्लैंड के पास जो बैटिंग लाइन है वो काफ़ी अच्छी और स्ट्रांग है। तो इसलिए। और इंडिया बात करें, इंडिया बैटिंग करेगी तो मे बी दो सौ के अराउंड या दो सौ से थोड़ा ऊपर जा सकती है। बाकी बात करें पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी यहाँ पे, टैमी ब्यूमोंट जो कि इनकी one of the best openers में से आती है और बहुत लंबे टाइम से खेल रहे हैं, तो ये ओपन करने आएगी। और यहाँ पे डैनी वाइट नहीं अवेलेबल है उसके केस में यहाँ पे लॉरेन विल्फिंड ओपन करने आएगी, जिसने टेस्ट मैच में भी ओपन किया था, अभी इंडिया के साथ जो टेस्ट मैच हुआ था एक हफ्ते पहले। तो कहीं ना कहीं ये दो ओपन करते हुए नजर आएंगे। और टैमी ब्यूमोंट बहुत अच्छी फॉर्म में चल रही है, अभी नहीं काफ़ी लंबे टाइम से अच्छी फॉर्म में चल रही है, तो इसकी फॉर्म का फायदा उठाते हुए हमें इसको टीम में लेना चाहिए और ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना चाहिए। बाकी Lauren Wilfield okay okay pick है, but maybe must try in grand league. Grand league में जरूर जरूर ट्राई करना। विल्फिल्ड एक्सपीरियंस के बेस पे देखा जाए तो टैमी ब्यूमोंट बहुत एक्सपीरियंस और बहुत बढ़िया प्लेयर है, और आई थिंक फॉर्म में इसका होने का सबसे बड़ा रीज़न है अभी रिसेंट में जो फॉर्म चल रही है इसकी टेस्ट मैच में इसने हाफ सेंचुरी लगाई। बाकी लॉरेन विलफील्ड ने भी अच्छी बैटिंग की थी टेस्ट मैच में, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा Grandleague में ट्राई करना। बट लॉरेन विलफील्ड की बात यह है कि वो इतनी कंसिस्टेंट नहीं है जितनी टैमी ब्यूमोंट है। आ, बाकी बात करें यहाँ पे आती है हैदर नाइट। अब देखो Heather Knight off spin bowler है, इनकी कैप्टन है, और इसकी खास बात यह है कि कई मैचेस ऐसे होते हैं कि शायद जहाँ आपको बॉलिंग करते हुए ना दिखे, और कई मैचेस होते हैं बॉलिंग करती है और आ, किसी मैच में दो या तीन या चार ओवर करती है, तो बॉलिंग का हमेशा से कंफ्यूजन बना रहता है कि हैदर नाइट करेगी या नहीं करेगी, क्योंकि इनके पास बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शन ऑलरेडी अवेलेबल रहते हैं, छः से सात ऑप्शन अवेलेबल रहते हैं। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं हैदर नाइट चार तीन चार ओवर कर सकती है तो मिडिल ऑर्डर में, तो यहाँ मिडिल ओवर्स में ऑफ स्पिन बॉलिंग करती है। और अभी रिसेंट में ही जो रहा था उसमें पचानवे रन मारे थे टेस्ट मैच में, तो फॉर्म में है। और दूसरी बात ये जाए विकेट्स भी इसने दो विकेट्स निकाले थे, तो हैदर नाइट को लेना बनता है। बाकी यहाँ पे बात करें आती है यहाँ पे नेटली शीवर, बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ी प्लेयर है हैदर नाइट, और ये इन दोनों की टीम की मतलब बोल सकते हैं कि ऐसी ऑलराउंडर हैं जो गेम को मतलब इंग्लैंड के नाम मतलब इंग्लैंड के क्रिकेट को बहुत ऊपर लेके गए, और कहीं ना कहीं इन दोनों के ऊपर बहुत टीम डिपेंड भी करते हैं। बट नेटली शीवर अच्छी फॉर्म में तो है, बट कहीं ना कहीं अपनी वो प्राइम फॉर्म में नहीं, तो ऐसी फॉर्म में होती है हमेशा ये तीन दो तीन विकेट ईजिली निकाल लेती है, पचास रन ईजिली मारते हैं, बट उतनी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आई कुछ मैचेस से। और यहाँ पे आप बोलो कब, क्योंकि डोमेस्टिक मैचेस आपको शायद पता होगा इंग्लैंड के डोमेस्टिक मैचेस हो रहे हैं, वहाँ ये बैटिंग से उतनी अच्छे टच में नजर नहीं आई, और बॉलिंग से ठीक है विकेट्स निकालती है, बट इसको मिस कर नहीं सकते क्योंकि बहुत अच्छी ऑलराउंडर है दोनों ही, हैदर नाइट या नेटली शीवर, तो दोनों के साथ जरूर जाना है और दोनों ही कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए आपके लिए सबसे बेस्ट पिक्स रहने वाले हैं। अब आती है एमी जोन्स के बारे में बात करें तो एमी जोन्स जो विकेट कीपर है, इसका फ़ायदा तब मिल सकता है हमें जब इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी, क्योंकि केस क्या हो सकता है कि जब इंग्लैंड की टीम सेकंड बैटिंग करती है उस केस में शायद ओपनर मतलब टॉप ऑर्डर इंडिया कम स्कोर करती है तो शायद टॉप फोर ही रन बना दे चांस की बैटिंग नहीं, फिर आपको सिर्फ एक कैचिंग स्टंपिंग से ही पॉइंट देगी। बट इंग्लैंड जरूर बैटिंग फर्स्ट करेगी तो एमी जोन्स को ले सकते हो, क्योंकि डोमेस्टिक जो भी क्रिकेट खेल के आई है उसमें सेंचुरीज वगैरह लगा के आ रही है, और टेस्ट मैच थोड़ा जल्दी आउट हो गई, एक ही इनिंग में बैटिंग आई, बट कहीं ना कहीं एमी जोन्स इंपॉर्टेंट हमारे लिए बन जाती है। और एमी जोन्स के साथ मैं जाऊंगा विकेट कीपिंग सेक्शन में, क्योंकि इंडिया के जो विकेट कीपर है वो उतनी कंसिस्टेंट नहीं और बहुत कम मैचेस है कभी वो अच्छा परफॉर्म करे तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी जितनी यहाँ पे एमी जोन्स रहेगी। और इंग्लैंड ज़्यादा विकेट भी लेने के चांसेस, इसलिए कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट पे यहाँ पे एमी जोन्स को मिलने के। बाकी आती है फरान विल्सन जो काफ़ी कंसिस्टेंट और काफ़ी पुरानी प्लेयर है। बाकी सोफी डंकली ब्राउन जिसको भी रिसेंट में टेस्ट मैच में डेब्यू का मौका मिला और हाफ सेंचुरी लगाई, तो देखते हैं टीम एक एक्सपीरियंस प्लेयर के साथ जाती है या फिर एक यंग प्लेयर के साथ, जो भी खेलेगी पर स्मॉल लीग के लिए उतने वाले पिक नहीं रहेगी इंपॉर्टेंट। बाकी बात करें Katherine Brunt one of the best bowling allrounder में से आती है, और कहीं ना कहीं बात करें तो यहाँ पे हैदर नाइट और नेटली शीवर का इनकी टीम में जो एक अच्छी ऑलराउंडर है वो यहाँ पे कैथरीन ब्रंट है, और एक्सपेक्टेड है पूरे दस ओवर डालते नजर आ सकती है। बाकी इनके पास बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शन अवेलेबल है, तो इसलिए किसी ना किसी का ओवर कम जरूर हो सकता है। बाकी यहाँ पे तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि कैथरीन ब्रंट खेलेगी और अपनी टीम में लेना बनता है ब्रंट को, और बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, फास्ट बॉलर है, और यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको शायद नहीं पता बताया तो बैटिंग भी उतनी ही अच्छी करना जानती है। तो कंट्रीब्यूशन दोनों बैट, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से रखेगी। बाकी यहाँ पे स्टार्टिंग में उसकी बॉल स्विंग बहुत होती है तो स्विंग से हेल्प मिल सकती है यहाँ पे अन्य स्वरूपसोल, और यहाँ पे ये स्टार्टिंग में ओवर डालेंगे फास्ट बॉलिंग कैथरीन ब्रंट जहाँ इनको स्विंग दोनों को अच्छी मिलती है। बाकी यहाँ पे बात करें आती है सहारा ग्लैन, जिसका शायद आपके पास सिलेक्शन रेट बहुत कम है और किसी का ध्यान नहीं है, बट वे रिसेंट मगर इंग्लैंड का मतलब रिसेंट की परफॉर्मेंस इंग्लैंड के देखोगे उठा के तो सारा ग्लैन ने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन करा है बॉलिंग से इंग्लैंड के लिए, और साथ ही साथ बैटिंग भी अच्छी कर लेती है। तो कहीं ना कहीं सारा ग्लैन आपको एक तो क्रेट का इशू आएगा तब एडजस्टमेंट करने के लिए सेव हो सकते हैं, दूसरी स्पिन बॉलर है और कहीं ना कहीं स्पिन बॉलर के मतलब मिडिल ऑर्डर में एक आधा विकेट निकाल के दे सकते हैं। लेग स्पिन बॉलर है तो सारा ग्लैन को ले सकते हो। बाकी यहाँ पे बात करें आती है सोफी एक्लेस्टन के बारे में, तो सोफी एक्लेस्टन के साथ मैं जाने वाला हूँ और इनकी टीम की सबसे बेस्ट बॉलर है, और अब शायद आपको नहीं पता तो अभी जो वुमेन्स की टी ट्वेंटी क्रिकेट है उसमें नंबर वन रैंकिंग में Sophie Ecclestone, left arm orthodox spin bowler है, विकेट टेकर है और टेस्ट मैच में भी इसने विकेट निकाले और डेफिनेटली बहुत अच्छी विकेट टेकर बॉलर है। दस में से आठ या नौ मैच में विकेट्स निकालती निकालती है दो तीन, बाकी एक आधा मैच ऐसा रहता है जिसमें अच्छा परफॉर्म नहीं करती, बाकी कंसिस्टेंट परफॉर्मर है सोफी एक्लेस्टन। दस ओवर पूरे डालेगी, क्योंकि ऐसा मैंने बहुत कम मैच देखे शायद इसने कभी पूरे ओवर कंप्लीट नहीं करा हो, एटलीस्ट हर मैच में अपने दस ओवर पूरे कंप्लीट करते हैं। बाकी अन्य सुरभसोल दो हज़ार सत्रह के I think पास यहाँ पे जब दो हज़ार सत्रह के आसपास जब इंडिया फाइनल हारी थी फिफ्टी फिफ्टी वर्ल्ड कप का इंग्लैंड के साथ, तब अन्य सुरभसोल ने इंडिया के अगेंस्ट छः विकेट ली थी। तो शायद आज भी वही काम कर जाए, छः विकेट ले जाए और फाइनल जिताया था इंग्लैंड इंडिया के अगेंस्ट, क्योंकि इंडिया ऑलमोस्ट जीती रही थी और यहाँ पे इसने अचानक से आके चार तीन चार विकेट निकाले थे अन्य स्वरूप ने। तो स्विंग बहुत अच्छी कराती है इनकी टीम में, जब से बढ़िया स्विंग बॉलर जो है वो है अन्य स्वरूप काफ़ी अच्छी इन स्विंग मारती है, तो स्टार्टिंग में विकेट निकाल के दे सकती है। और साथ ही साथ आपको शायद नहीं पता, अगर आप केट क्रॉस को हटा दो ना तो यार इनकी टीम में सारी ही बैटिंग करना जानते हैं, इवन कैट क्रॉस भी कर लेती है। तो इनकी अगर आप बैटिंग देखोगे ना तो यहाँ पे खत्म नहीं होती, सब बैटिंग करना जानते हैं एंड तक। बाकी यहाँ पे आती है, मैंने यहाँ पे अन्य स्वरूप को शायद नीचे लिख दिया क्योंकि यहाँ पे सारा ग्लैन और यहाँ पे एक्लेस्टोन से भी बढ़िया बैट्समैन है अन्य स्वरूप। बाकी बात करें तो दस ओवर डालते नजर आ सकती है। बाकी केट क्रॉस है, ठीक है, ग्रैंडलीग में जरूर ट्राई कर सकते हो, ये भी फास्ट बॉलर अच्छी है, बट हमारे पास इससे बड़े बड़े नाम अवेलेबल है, शायद हम उनको प्रेफर ज़्यादा करेंगे। बाकी बात करें यहाँ पे डेथ ओवर्स जो चालीस से पचास ओवर के बीच में बॉलिंग करते हुए नजर आएगी, उसमें आती है अन्ना स्वरूपसोल, कैथरीन ब्रंट, यहाँ पे केट क्रॉस, यहाँ पे नेटली शीवर, यहाँ पे सोफी एक्लेस्टन। आप बोलोगे स्पिनर्स डेथ ओवर में, क्योंकि मैंने देखा है कई बार कि सोफी एक्लेस्टन भी डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए नजर आती है। आ, बाकी यहाँ पे नेटली शीवर, तो इनके पास सारे ऑप्शंस अवेलेबल है डेथ ओवर से बॉलिंग करने के लिए। बाकी जो बाहर बैठेंगे यहाँ पे टाश फ्रांट, फ्राई डेविस, यहाँ पे मैडी व्हीलर्स और यहाँ पे ई एरलॉट, ये चार प्लेयर बाहर बैठते हुए नजर आएंगे। बाकी इंडिया की बात करें, जिसने इंडियन टीम ने यहाँ पे अभी टेस्ट मैच में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी और ड्रॉ करके दिखाया, जहाँ एकदम इंडिया हार रही थी।
तो उसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन लास्ट में दिखाया स्नेहा राणा और यहाँ पे तानिया भाटिया ने, जो इनकी विकेट कीपर है। बाकी बात करें तो स्मृति मंधाना और यहाँ पे वर्मा दोनों ही टेस्ट में अच्छी फॉर्म में थी और दोनों ने ही अगर इंडिया के लिए रन मारे तो पचास परसेंट से ज़्यादा रन इनके दोनों के थे। अगर ये चलते तो इंडिया के अच्छा स्कोर हो रहा था, जैसे ही आउट होते इंडिया के एकदम ऑल आउट हो रही थी। तो कहीं ना कहीं इन दोनों ने अच्छा परफॉर्म करके दिखाई इन कंडीशंस में, स्विंग कंडीशन में, और डेंजरस प्लेयर्स है दोनों ही। और सबसे खास बात है यहाँ पे डेंजरस जो है वो शेफाली वर्मा है, I think seventeen eighteen years old है, बट काफ़ी पावर हिटर और मतलब बोल सकते हो कि वुमेन क्रिकेट की सेवा आ गए। तो डेफिनेटली यहाँ पे शेफाली वर्मा ने दोनों ही जो टेस्ट मैच की इनिंग्स रही थी, पहले में छियानवे मारे थे और दूसरे में साठ से ऊपर मारे थे। तो शेफाली वर्मा फॉर्म में और शेफाली वर्मा को लेके जाएंगे। बाकी यहाँ पे है स्मृति मंधाना, जो कि मतलब बोल सकते हैं कि इंडिया की टीम में आज के डेट में सबसे बेस्ट बैट्समैन मानी जाती है और काफ़ी कंसिस्टेंट भी है और कहीं ना कहीं मंदना के साथ जाना बनता भी है। और टेस्ट मैच की पहली इनिंग में हाफ सेंचुरी भी लगाई थी, सत्तर से ऊपर स्कोर किया था। बाकी यहाँ पे है दोनों के साथ जाना। बाकी यहाँ पे थे पूनम राउत, जो कि एक टेस्ट प्लेयर है, स्लो खेलती है, शायद आपको नहीं पता, बताया तो जब इंडिया और इंग्लैंड का जब फाइनल हुआ था फिफ्टी फिफ्टी वर्ल्ड कप का, उसमें पूनम राउत ने ही सबसे बढ़िया बैटिंग की थी, नब्बे से ऊपर I think century के आसपास स्कोर किया था और इसके आउट होते ही टीम एकदम हार गई थी। तो कहीं ना कहीं स्लो और इनिंग्स को मतलब बिल्ड करना जानती है और अपनी विकेट की वैल्यू करती है। और टेस्ट मैच में भी सेकंड इनिंग में हाफ सेंचुरी लगाई थी, जहाँ तक मुझे ये थोड़ा बहुत याद आ रहा है परसों ही। और दूसरी सबसे खास बात है, अभी रिसेंट में न्यूजीलैंड अफ्रीका वाली सीरीज जो हुई थी, जब अफ्रीका इंडिया I थी, उसमें भी पूनम राउत ने काफ़ी अच्छी बैटिंग करी थी, दो तीन हाफ सेंचुरीज लगाई थी। बाकी देखते हैं टीम किसको प्रेफर करती है, रॉड्रिक्स को प्रेफर करती है या फिर राउत को, क्योंकि रॉड्रिक्स अफ्रीका वाली सीरीज में बिल्कुल फ्लॉप रही थी, तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है टीम राउत को प्रेफर करेगी। बट रॉड्रिक्स भी एक यंग प्लेयर है और टैलेंटेड है, तो कहीं मे भी टीम इसको प्रेफर करे, बट मुझे राउत के ज़्यादा चांस नजर आते हैं। बाकी मिताली राज तो टेस्ट मैच है बिल्कुल फ्लॉप रहे, इंडियन टीम की कैप्टन है और शायद आपको नहीं पता बीस साल से ऊपर क्रिकेट खेल चुकी है और अभी तक खेल रही है यहाँ पे मिताली राज, और बहुत अच्छे दस हज़ार से ऊपर I think run भी हैं, तो एक्सपीरियंस बहुत है। बट रिसेंट में जो टेस्ट मैच परफॉर्मेंस दिखाई उस बेसिस पे देखा जाए तो उतनी कंसिस्टेंट नज़र नहीं आई। और दूसरी बात, अफ्रीका वाली सीरीज़ में भी एक आधे ही मैच में अच्छा परफॉर्म किया था पाँच में से, तो मैं भी यहाँ पे राज को मैं शायद इतना प्रेफर ना करूँ। बाकी यहाँ पे बात करें तो हरमनप्रीत कौर, जो कि जब last time India fifty fifty world cup खेली थी, मे बी वो इंग्लैंड में ही मैच थे, तब ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट एक सौ पचहत्तर रन मारे थे यहाँ पे पचास ओवर के मैच में हरमनप्रीत कौर ने। तो मे बी कंडीशन का फ़ायदा उठा सकती है और यहाँ पे टेस्ट मैच में तो फ्लॉप रही थी, क्योंकि ये थोड़ी पावर हिटर टाइप बैट्समैन है, शॉट्स मारने में बिलीव करते हैं, तो शायद टेस्ट मैच में इसलिए परफॉर्म नहीं करा। बाकी फिफ्टी फिफ्टी ओवर का मैच है तो कुछ अच्छा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, प्लस साथ ही साथ ऑफ स्पिन बॉलर है। बाकी दीप्ति शर्मा जो मैं बोल सकता हूँ इंडियन टीम की सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है, और इसके बेस पे बोलूँगा कि इंडियन टीम काफ़ी डिपेंड करती है इस पर, और अभी टेस्ट मैच में भी इसने करके दिखाया, हाफ सेंचुरीज लगाई, विकेट्स निकाली। तो यहाँ पे वाइस कैप्टनसी, अगर इनकी टीम से किसी को वाइस कैप्टनसी करनी है इंडिया की टीम से, तो मैं एक और रिकमेंडेशन दूंगा, वो है दीप्ति शर्मा। बाकी बात करें यहाँ पे ऑफ स्पिन बॉलर है, बाकी यहाँ पे स्नेह राणा ने टेस्ट मैच ड्रॉ करवाया और यहाँ पे हाफ सेंचुरी से ऊपर अस्सी के आसपास शायद स्कोर भी किया था।
और साथ ही साथ ऑफ स्पिन बॉलिंग करी और पहले इनिंग में तीन चार पाँच विकेट भी निकाले, चार विकेट्स निकाले थे। तो स्नेह राणा मुझे लगता है कि टेस्ट मैच के परफॉर्मेंस को देखते हुए टीम जरूर टीम में इंक्लूड करेगी, तो आपको Grandleague की टीम में जरूर ट्राई करना है यहाँ पे स्नेह राणा को। बाकी यहाँ पे तान्या भाटिया ठीक है, बट बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे आता है। दूसरा एमी जोन्स बहुत बेटर है यहाँ पे तान्या भाटिया के कंपैरिजन में, प्लस विकेट इंडिया के ज़्यादा गिरेंगे तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट्स भी जोन्स को ज़्यादा मिलने के चांस है, तो मैं कहीं ना कहीं जोन्स को ज़्यादा प्रेफर करूँगा भाटिया के कंपैरिजन में, बट Grandleague में भाटिया को ले सकते हो। बाकी आते हैं शिखा पांडे और झुलन गोस्वामी। तो एक शिखा पांडे ये है स्विंग बॉलर, और यहाँ पे बात करें ये सीम बॉलर और थोड़ी बहुत स्विंग करवाना जानते हैं यहाँ पे वो है झुलन गोस्वामी। एक्सपीरियंस है इसको भी I think बहुत, मतलब झुलन गोस्वामी को भी ट्वेंटी ईयर्स प्लस हो चुके हैं, और यहाँ पे मिताली राज काफ़ी लंबे टाइम से दोनों खेल रहे हैं और बहुत बड़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, और कहीं ना कहीं यहाँ पर जरूर लेना झुलन गोस्वामी को स्मॉल लीग या Grandleague दोनों में, और बाकी शिखा पांडे के साथ भी जा सकते हो। बाकी शिखा पांडे बैटिंग भी करना जानती है और झुलन गोस्वामी भी। इनकी टीम, इंडिया की टीम में भी देखोगे तो अगर ये लाइनअप आती है ना तो इनकी टीम में भी काफ़ी अच्छी डेप्थ है बैटिंग में, यहाँ तक सब बैटिंग करना जानते हैं। बाकी बात करेंगे एकता बिष्ट और यहाँ पे पूनम यादव और राधा यादव। देखते हैं टीम किस स्पिनर के साथ जाती है। तीनों ही स्पिन बॉलर है, एक left arm orthodox spin bowler है, राधा यादव भी left arm orthodox spin bowler है, Poonam Yadav leg spin bowler है। एक्सपीरियंस के बेस पे बात करें तो पूनम यादव को सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है, बट अभी रिसेंट में ही जो अफ्रीका वाली सीरीज रही थी पांचों ही मैच में कोई विकेट नहीं मिला था पूनम यादव को, और कभी देखने को मिल नहीं, बहुत कम देखने को मिलता है, या फिर शायद मैंने कभी देखा नहीं कि पूनम यादव को इतने मतलब इतने मैचेस खेलने के बाद विकेट नहीं मिली। तो थोड़ा कॉन्फिडेंस भी लो अगर देखते हैं क्या करते हैं। बाकी टीम जिसके साथ भी जाएगी आप इसको टीम में चाहो तो पिक कर सकते हो, small league plus Grandleague. मुझे लगता है शायद टीम पूनम यादव के साथ ज़्यादा प्रेफर करेगी, और यहाँ पे एक तबिस्ट दोनों में से कोई एक खेल सकती है। बाकी यहाँ पे बात करें तीनों स्पिनर इंडिया की बैकबोन है, बट कंडीशन अलग है, इंग्लैंड की कंडीशन है तो इतना स्पिनर्स को टीम प्रेफर नहीं करेगी। अगर इंडिया होता तो एटलीस्ट दो स्पिनर के साथ जरूर टीम इंडिया जाती। बाकी डेथ ओवर्स में जो बॉलिंग करेगी झुलन गोस्वामी है, दीप्ति शर्मा और यहाँ पे है शिखा पांडे, ये आपको चालीस से पचास ओवर के बीच में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बाकी बाहर बैठते हुए नजर आएंगे वो ये प्लेयर्स हैं। तो जो मैंने टीम क्रिएट की, मैंने ये टीम क्रिएट किया, मैं एमी जोन्स के साथ गया, और खासकर जब इंग्लैंड पहले बैटिंग करेगी तो हंड्रेड परसेंट इसके साथ जाऊंगा। और यहाँ पे अगर शायद इंडिया फर्स्ट बैटिंग करे तो फिर मैं क्रेडिट एडजस्ट करने के लिए तानिया भाटिया को ले सकता हूँ, बट एमी जोन्स डेंजरस है, अगर बैटिंग आ गई तो अच्छी इनिंग्स खेल सकती है। बाकी तानिया भाटिया आप क्रेडिट एडजस्टमेंट के लिए ले सकते हो। बाकी इंद्रानी रॉय मुझे लगता है भारी बैठेगी और काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड था डोमेस्टिक में इंद्रानी रॉय का, बट मुझे लगता है तानिया भाटिया को टीम प्रेफर करेगी क्योंकि लास्ट जो टेस्ट मैच रहा था उसमें काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी थी भाटिया ने। बाकी यहाँ पे है टैम, टैमी बीमोंट के साथ जा रहा हूँ मैं, यहाँ पे जा रहा हूँ स्मृति मंधाना और तीसरी है यहाँ पे शेफाली वर्मा। बाकी आप Grandleague में ट्राई करना है यहाँ पे वो है यहाँ पे पूनम राउत काफ़ी कंसिस्टेंट है, लास्ट टाइम फाइनल में सेंचुरी के आसपास स्कोर किया था इंडिया इंग्लैंड के अगेंस्ट फाइनल में। मिताली राज एक्सपीरियंस प्लेयर है बट अभी फॉर्म में नहीं है, बाकी क्रेडिट भी ज़्यादा है तो इसलिए मैं ये प्रेफर कर रहा हूँ। बाकी लॉरेन विल्फ्रिड भी एक ऐसी ऑप्शन है जिसको आप जरूर टीम में ले सकते हो, और बट मैं मंधना और यहाँ पे इन तीनों के साथ जा रहा हूँ। और विंडफील्ड अच्छी ऑप्शन है बट कंसिस्टेंट नहीं, इसलिए मैं थोड़ा इतना प्रेफर नहीं कर रहा। बाकी विल्सन और डंकली में से कोई एक खेलेगा मिडिल ऑर्डर में तो स्मॉल लीग के लिए इतना प्रेफर नहीं करने वाला। प्रिया पुनिया भारी बैठेगी बैट्समैन है। बाकी यहाँ पे बात करें तो ये तीन मैंने पिक करी है।
यहाँ पे मैं गया हूँ हैदर नाइट, नेटली शीवर, यहाँ पे मैं गया दीप्ति शर्मा और कैथरीन ब्रंट। आप चाहो तो यहाँ पे इसके साथ जा सकते हो कौर को, बट यहाँ पे फिर आपको ग्रेड का इशू बन जाएगा। और यहाँ पे कहीं ना कहीं कैथरीन ब्रंट रेगुलर बॉलर तो विकेट से हमें कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। और यहाँ पे हरमनप्रीत की फॉर्म भी उतनी अच्छी चल नहीं रही, तो शायद एक आधा विकेट बॉलिंग से क्या पता डाल के ले जाए हरमनप्रीत कौर और बैटिंग से पच्चीस तीस स्कोर कर जाए। बट फिर भी यहाँ पे देखते हैं हम क्रेडिट एडजस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ब्रंट के साथ जाएंगे। बाकी स्नेहा राणा Grandleague में टेस्ट मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की थी और शिखा पांडे ठीक है, टीम में पहनना चाहो तो पिक कर सकते हो। बाकी बात करें तो यहाँ पे आते हैं एक्लेस्टन के साथ, यहाँ पे मैं आया हूँ सारा ग्लैन और यहाँ पे तीसरी ऑप्शन है मेरी क्रिएट का इशू बन रहा है, नहीं तो मैं यहाँ पे ज़रूर लेना चाहता हूँ यहाँ पे झुल्लन गोस्वामी या फिर अन्य स्वरूप इसकी जगह, बट मेरे पे क्रिएट का इशू बनेगा इसलिए मैं कहीं ना कहीं फिर यहाँ पे इसके साथ जा रहा हूँ सारा ग्लैन और यहाँ पे एकता बेस्ट। और यहाँ पे ये टीम, अगर यहाँ पे क्रिएट का इशू नहीं आएगा तो जहाँ पे क्रिएट का इशू नहीं आएगा वहाँ पे आप ये टीम क्रिएट कर सकते हो और यहाँ पे आप पूरा पूरा क्रिएट अवेलेबल है, यहाँ पे ब्रंट की जगह हरमनप्रीत कौर को भी ले सकते हो। बाकी फिलहाल जो टीम मैंने क्रिएट किया बेसिस पे ये मैंने फिलहाल ये टीम क्रिएट करी। और यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे कैप्टनसी में दे के जा रहा हूँ यहाँ पे नेटलाई शीवर को, वाइस कैप्टनसी में नेदर नाइट को, हैदर नाइट को, क्योंकि देखो नेटली शीवर रेगुलर बॉलर है, हैदर नाइट से ज़्यादा बॉलिंग करते हैं, इसलिए मैं कहीं ना कहीं शीवर के साथ जा रहा हूँ यहाँ पे है। और आप ले सकते हैं यहाँ पे हैदर नाइट को। अगर इंग्लैंड सेकंड बैटिंग करती है तो शायद उस केस में आप इसको वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी इसको देना, वाइस कैप्टनसी इसको। और आपके पास जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन नजर आते हैं वो है दीप्ति शर्मा, स्मृति मंधाना और यहाँ पे है थोड़ा रिस्क लेके शेफाली वर्मा और यहाँ पे सोफी एक्लेस्टन। तो फिलहाल टेम्परेरी टीम ये बना लेते हैं। अब Grandleague की टीम वन के बारे में बात करें तो Grandleague की टीम वन या विकेट कीपर सेम है। यहाँ मैंने मंदना को ड्रॉप करके राउत को लिया, यहाँ पे मैंने फिर यहाँ पे इसको लिया है, यहाँ पे स्वरूप सोल को लिया, यहाँ पे मैंने कैप्टनसी दी है, यहाँ पे नाइट को वाइस कैप्टनसी दी है मैंने यहाँ पे आ, शिवर को। बाकी यहाँ पे बात करें Grandleague की टीम टू, तो Grandleague की टीम टू ये रहेगी। यहाँ पे मैंने क्या करा है अगर आप देख पा रहे हो, यहाँ मैंने शेफाली वर्मा को ड्रॉप करके लॉरेन वेलफील्ड को, यहाँ पे मैंने विकेट कीपर चेंज करी, यहाँ पे मैंने हरमनप्रीत कौर को रखा, यहाँ पे कैप्टनसी को वाइस कैप्टनसी दीप्ति शर्मा को, यहाँ पे सोफिया एक्लेस्टन, यहाँ पे अन्य स्वरूप सोल को रखा। बाकी Grandleague की टीम थ्री के बारे में बात करें, यहाँ पे एमी जोन्स को वापस लिया, यहाँ पे मैंने मिताली राज को थोड़ा डिफरेंट जाके पिक करा है, यहाँ शेफाली वर्मा को रखा है, यहाँ पे मैंने करा है, यहाँ पे टैमी बिमोंट को, यहाँ पे मैंने फिर तीन बॉल इंग्लैंड के रखे, यहाँ पे मैंने इसको रखा है। और यहाँ पे पूनम यादव, यहाँ पे कैप्टनसी सोफिया एक्लेस्टन को दिया, वाइस कैप्टनसी हैदर नाइट को दिया। अब एक टीम में आप क्या चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। ये थोड़ी रिस्की और डिफरेंट टीम है यहाँ पे, मतलब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बिल्कुल डिफरेंट रखी है मैंने। वाइस कैप्टनसी इसको दिया, कैप्टनसी मैंने शुरुप शॉल को दिया क्योंकि किसी का ध्यान होगा नहीं और बहुत अच्छी स्विंग बॉलर है, स्टार्टिंग में दो तीन विकेट निकाल सकती है। और वाइस कैप्टनसी आप यहाँ पे मंदना को ड्रॉप कर सकते हो अगर स्टार्टिंग में विकेट निकालेगी तो कहीं ना कहीं <clears throat> फिर यहाँ पे कह सकते हैं कि आप आ, क्या कहते हैं स्टार्टिंग में विकेट निकाले तो कहीं ना कहीं फिर स्टार्टिंग में इंडिया के विकेट गिर सकते हो और इंडिया के प्लेयर ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने ये Grandleague की टीम फोर या फाइव बनाई आपके लिए। बाकी बाई की पिक्स मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अब बाकी मीडियम जो पिक रहने वाली मेरी बाई की सोफिया एक्लेस्टन कहीं की कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि दो विकेट तो एटलीस्ट निकालेगी और दो तीन विकेट निकाल सकती है क्योंकि कंसिस्टेंट विकेट टेकर और कहीं ना कहीं एक आधा मैडन भी डालेगी और तीन विकेट एक्सपेक्ट मैं करता हूँ यहाँ पे एक्लेस्टन को। तो यहाँ पे अगर तीन विकेट लेती है, एक आधा मैडन डालती है, एक आधी कैच करती है तो हमें प्रॉफिट दे सकती है।
<clears throat> बाकी यहाँ पे अन्य श्रुपशल जो 46 में अवेलेबल है और स्विंग बॉलर है, स्टार्टिंग में एक दो विकेट निकाल सकती है, साथ ही साथ बैटिंग से कंट्रीब्यूशन भी कर सकती है अगर बैटिंग आती है तब उस केस में। बाकी यहाँ पे दो विकेट एक्सपेक्ट करता हूँ, बाकी एक आधा मैडन और एक आधी कैचेस वगैरह मिल जाए तो हमें ये भी प्रॉफिट दे सकती है। सारा ग्लैन थोड़ा डिफरेंट है, <clears throat> यहाँ पे चालीस में अवेलेबल है, दो विकेट लेगी तो एक आधा प्रॉफिट, तो थोड़ा प्रॉफिट दे सकती है। बाकी आप चाहो तो इसको इग्नोर करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी यहाँ पे मैंने लेस में रखा है, यहाँ पे मैंने रखा है यहाँ पे हैदर नाइट, क्योंकि बॉलिंग बॉलर कंसिस्टेंट है, बैटिंग हर मैच में बॉलिंग इतने ओवर नहीं करती, तो इसलिए थोड़ा बाई करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी सिक्सटी टू में अवेलेबल है। बाकी दीप्ति शर्मा इंडिया की प्लेयर है, इसलिए मैंने साठ में चाहो तो इसको भी कर सकते हो, थोड़ा लेस बाय करना है तो कर सकते हो, इनको मीडियम कर सकते हो, इनको लेस कर सकते हो। अब बाकी आती है एमी जोन्स जो कि फोर्टी में अवेलेबल है और इंग्लैंड पहले बैटिंग करती है तब मुझे लगता है चालीस पॉइंट ईजिली कवर कर सकती है, क्योंकि अगर ये पच्चीस रन भी मारती है तो यहाँ पे तीस के आसपास पॉइंट मिल जाएंगे चौके और बाउंड्रीज मिला के, और इंडिया के विकेट गिरेंगे तो एटलीस्ट तीन या चार कैच जरूर करने वाली है। तो कहीं ना कहीं एमी जोन्स को आप जरूर थोड़ा रिस्क लेके कर सकते हो बाय। और बाकी नेटली शीवर सेवेंटी सेवन में अवेलेबल है, बट थोड़ी रिस्क है, बहुत ज़्यादा पॉइंट हो रहे हैं, उतनी अच्छी फॉर्म में भी नहीं है नेटली शीवर। और दूसरी जो प्लेयर अवेलेबल है <clears throat> Catherine Brunt, वो है साठ में, तो अब कर सकते हो। बाकी फिलहाल मैंने ये रखी है, अब अपने एनालाइज के बेसिस पे आप भी बाय कर सकते हो एक्स्ट्रा प्लेयर्स जो आपको अच्छे लगते हैं। बाकी आप चाहो तो इंडिया के प्लेयर्स को सेल भी कर सकते हो, ध्यान रख के चलना, इंडियन प्लेयर को सेल कर सकते हो, ध्यान से सुनो, इंडियन प्लेयर्स को सेल कर सकते हो और इन प्लेयर को चाहो तो बाय कर सकते हो, इनको मीडियम, इनको थोड़ा कम, और इंडियन प्लेयर्स को सेल कर सकते हो बाकी को। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब कर रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो, कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछा मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then join कर लेना। Grandleague में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो ध्यान रखना है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो लिंक दिया टेलीग्राम का उसी का यूज़ करना है, तभी टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।